वाटसब दोस्तो गाइस पीपल आप सब कैसे है हम एकदम बढ़िया है और लाइस खोल देते हूं यार यहां की रोशनी मचाएगी तो गाइस मम्मी धिरादूर आ चुकी है और आज बहुत जदा पाटी-पाटी सोच रहे थे कि करेंगे मम्मी के आने के बाद मन था पाटी क कुछ करने का फ्रेंज के साथ भी नहीं जा पाए और मैं सूचा था आप सको नियू मॉल भी दिखाऊंगी जो धेरा दून में खुला है तो वह भी नहीं दिखा पाई गाइस और यहां बन रहा है तड़कता-फड़कता वाइट सॉस पास्ता और यह अंच आगया यहां प पास्ता बहुत पसंद है और यह पास्ता बॉइल हो छुका है मैंने अपनी और उंकी कॉण्टेटी के हिसाब से ज्यादा मैंने इसको बॉइल नहीं गरा तो अब हम मनाते हैं पास्ता सौस सबसे पहले हम डालेंगे इसमें बटर अटर डालने के बार हम डालिए इसके तो मैंने इसको केसाफ से मैदा यूज कर रहा है यूज कि मम्मी को ज़ादा मैदा खाना पसंड़ा है और इसमें ध्यान देना कि आपड़ा जले ना मैदा भूणाना एसको गया सब्याइद वास इतना इतनी इसकी धीमे आफ्पना तो अब गाइस हम डालेंगे इसके अंदर दूद कर देंगे ताकि कोई गुटलिया ना रहे हैं इसके अंदर यह देखो अब यह मैदा छूटरा कर्ची से अपने आप अब द्यान देना है गाइस कोई गुटली ना रहे है तो थोड़ा सा डालेंगे ब्लैक पेपर खोड़ा और इसमें जादा दिख रहा है यह केमरा हूं बड़ इतना है नी गाइस एक टेबल स्पून होगा है और और अपने फ्लेवर्स के हिसाब से और साथ में चिल्ली फ्ले और थोड़ा सा अगर आपको टेस्ट चाहिए और अच्छा चाहिए इंडियन स्टाइल जैसा तो इसमें डालो एक टेबल स्पून किचिन किंग बस और अब इसको अच्छे से हम हिलाएंगे इसके द्वारा और बाहर गाडियों के आवाज़ारियों से इग्नोर करना यह द अब मैं इसको डालूं ही अपनी इसमें तड़के में और यह वी एकदम रेड़ी है यह इसको ऑन करते हैं चलो आज है पहली बार ऑन हो गई टाइम से बनना यह बहुत दिक्तत कर रही थी और इसको एक सेगेंड के लिए और इसको बन कर देंगे अब अपने कहा गया यह हा जादा पकाएंगे तो चिपक जाएगा और इता थिक हमें चाहिए नहीं बढ़िया हो गया है और नमी खुश हो जाएगी मुटसे इतना तो यह हो चुका है अब मैं इसमें डालूंगी हमारा जो पास्ता है वो सबसे पहले हम अपना पास्ता डालनेंगे पास्ता अब हो चुका है और एक बर इसको शेक शेक कर लेता है प्रॉपरली जादा नहीं लाएंगे वहना पूटेगा और अब हम अपनी जो है यह हमारी सॉस है इसको लेंगे और इसको डालेंगे पूरा कर्ची चमत से एक में कर लेना इसको अच्छे से मिक्स करूंगे अभी इसके इंदर सोक होगी पूरी सॉस एकदम थिक बनाए बटरी थिक जैसे हम खाते हैं पास्ता कैफे स्टाइल है एकदम तयार है यह कैफे स्टाइल पास्ता हमारा बनाच अब इसमें थोड़ा सा मिल्क डालेंगे कि बहुत जाधा ठिकनी चभी हिए इकल हो जाएगा फ्रिज में फिर्ज में वह की रहती है अट यह कहा गया है और मिल्क डाल दें इसके उन दर थोड़ा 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 मिल्क बस और अब इसको लास्ट एक अच्छा सा फ्लेवर देंगे यह हमारा बुलकुल रेडी है सॉल्ट हो गयाना सब कुछ एकदम टेस्ट कर लेना मैंने इसमें अपनी हिसाब से डाला है यह देखो गाइस कैमरा फोकस फोकस और एकदम तयार है हमारा पास्ता इसको टेस्ट करूंगी और फिर हम चलते हैं मम्मी के पास और किचन भी सा मीटनी पड़ेगी बहुत मैसो चुकी है यहां पर लेट्स गो तोस्तों यम्यमी पास्ता इस हैर अन इस अल्रेडी तो अब चलते हैं मम्मा के पास और उन्हें टेस्ट कराते हैं और देखते हूंने कैसा लबता है यह पास्ता यह देखो आपकी लॉंग टाइरिंग जर्नी के बाद मैंने बनाया है यह पास्ता आपका फेवरेट बहुत अच्छा लग रहा है लग रहा है तंटिंग मैं बहुत बहुत यह लग रहा है और आप अब बोलोगे मेरी क्रॉक्री से यह प्लेट निका लिए और यह मैं बात में बताऊंगी मिंतरा से एक और ओर आया है बहुत अच्छा लग रहा देखने में यम्मी टेस्ट आज एकी प्लेट में खाएंगे गरा में ध्यान से कैसा है बहुत अच्छा नहां रहा है बहुत पका है सही है स्पाइसी भी है अच्छा है जैसे मेरे को चाहिए वैसे है अब हम तो वही करते आया है जो आपको चाहिए बच्पन से हम भी करते आया है जो तो मैं चाहिए और हमने क्या करना बहुत अच्छा बहुत तेस्टी है चलो पापा क्लिए भी रख दिया है थोड़ा पापा को अच्छा लगता है ना यह सब चीज बहुत यम्मी है और चीज नहीं डाली है बिल्कुल भी मीठा भी नहीं ज्यादा और श्वाइसी भी इक्वल है एक जसा लेकिन टेस्ट बहु जैसे बिल्कुल इसकी जो सौस है ना बैलेस्टा के साथ बैलन्स तो देख लो गया दोस्तों मेरे दोस्त जो इने इस पास्ता को देख रहे हैं अगर तुमें भी खाना है तो यह मत सोचना सीधा मिल जाएगा अपकी बार अपकी बार तुमें इसकी कीमत चुकानी पड़े तुमें पता है अंटी तुम्हारी बात मान जाएगी मगर अंटी नहीं मानेगी इसकी राज की रेसिपी मेरे पास ही और बहुत अच्छा बनाएगी चलो ठीके आपे खालो तो गाइस नेक्स्टे हो गया है और आज है चाची का बोते और अभी अभी उठी हो तो थोड़ी आवास कमाएगी और यह फ्लार्ज यहां पे हैं बहुत प्रिटी प्रिटी और घर के हमारे नाच्रल फ्लार्ज है जो रोज की स्मेल आते ना प्योंवर वैसी आते समें से म तो मैं इसका एक बोके बनाऊंगी ताकि उन्हें अच्छा लगे जिस्ट पॉर ग्रीटिंग लोग लेके जाएंगे बाहर का नहीं मुझे पसंद तो मैं घर पर ही नाच्रल हांडमेड बना देती हूं और यही मैं उन्हें दूनगी यह देखो कितने प्रिटी फ्लार्ज ह तो अब हम उन्हें यही वाले फ्लार्स देंगे इसका बोके बनाती हूं तो गाइस मिलते हैं अगले व्लॉग पे और नेक्स व्लॉग आएगा जिसमें मैं दिखाऊंगी बोधे सेलिबरेशन हम लोग कहा गए थे पूरा मैं वो व्लॉग करूंगी तो वो भी देखना मत बोलना तिल दें गुद्बाय दुल्दो हिट्विगे डिलाक मैं यह व्लॉग जाएगा थे पूरा थे बोगी वाल्स दिखाऊंगी जा इन्यों जाएगा है जाएगा है जाएगा है ध्लार्स देख एगा हैज